जय नमोस्तु। तत्त्वं च नन्दे आनन्दे चेयने नंद सहाव। परम तत् पदविंद पौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेश गुपति रुई गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि गुरु संसार निवार। धम्म जुतौ जिनवर हम अर्थत अर्थ है जो। भय विनाश भव जो मुन्हौ ममल ज्ञान पर लोय। देव को, गुरु को, धर्म को, शासी को बारंबार नमस्कार हो। ओंकार वेदांति शुद्धात्मतत्त्वं प्रणमामि नित्यं तत्त्वार्थसार्धं ज्ञानं मयं सम्यक् दर्शने त्वं सम्यक् चरणं चैतन्यरूपम्। बोलिए शैश में शुद्धात्म देव की जय हो जय हो जय हो। आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरण जी महाराज की जय हो जय हो जय हो। अविरल रस झरती हुई जिनेन्द्र भगवान की अमृतमय शुद्ध जिन देशना की जय हो जय हो जय हो, जय। जिनेन्द्र भगवान का अमृत रसायन में जीव आत्मा को अपनी स्वसत्ता का बोध कराने वाला शुद्ध जिन उपदेश, ये मूल है, बिल्कुल मूल। देखो, जब भी अपन इस मूल के निकट जाने की कोशिश करेंगे ना, इस मूल को पकड़ने की कोशिश करेंगे ना, तब तब प्रमाद उत्पन्न होगा। हम्म, अर्थात अर्थात मन नाना प्रकार के विकल्प करेगा, जवाई आएंगी, नींद आएगी, ये सब भी आप इस सत्य की ओर बढ़ने की कोशिश करोगे अंतर से, बाहर से नहीं। जब भी आप अंतर से इस गहन चिंतन में इस तत्व की ओर जाने का अभी संयोगात्मक पुरुषार्थ करेंगे अपन बुद्धिपूर्वक, तब जब भी आप देखना ज्ञान उपयोग का पुरुषार्थ आप करोगे और गहराई से करोगे तो फिर नाना प्रकार के प्रमाद, सल, विकल्प, नाना प्रकार की कर्म धाराएँ जो अपने ही बांधे हुए कर्म हैं, वे सामने आएँगे। और यदि जीव उन आने वाले कर्मों में बह जाएगा, उन आने वाले कर्म धारा में बह जाएगा, तो वह अपने पुरुषार्थ से सूख जाएगा और एक तरह बहना ही हो जाता है, जागृति कम रहती है। यदि जीव उन कर्म धाराओं में जुड़ जाएगा, उन कर्म धाराओं में संयुक्त हो जाएगा, उन कर्म धाराओं में एकदम संलग्न हो जाएगा, उपयोग मही रत हो जाएगा, तो वह जीव उपयोग महारथ होने से, अज्ञान में रत होने से वह जीव अपने पुरुषार्थ से च्युत हो जाएगा। यहाँ तो पुरुषार्थ से च्युत होने की बात कर रहे हैं हम, सम्यक दृष्टि जीव की पुरुषार्थ की अवस्था को कह रहे हैं हम, जिस समय स्वरूप का निरंतराय पुरुषार्थ चलता है उस स्थिति को कह रहे हैं हम। जब स्वरूप का पुरुषार्थ प्रकट होता है जीव के, उस स्थिति को कह रहे हैं आत्मस्थिति, अर्थात जीव के बढ़ते हुए श्रद्धान ज्ञान की निर्मलता की स्थिति को कह रहे हैं हम। ये अब मन की दशा नहीं कह रहे हम, बहुत गहरी चर्चा कर रहे हैं। जब जब भी आप शुद्ध आत्मा के अंतर पुरुषार्थ की ओर बढ़ोगे, मन की स्थिति नहीं, पढ़ लिया, जाप कर लिया, क्रियाएं कर ली, पुण्य से पाप में बदल दिया, पाप से पुण्य में बदल दिया, ऐसी स्थिति नहीं। और जब आत्मा का सहज बहुमान और आनंद आता है, जबकि बात तो अलग ही है, लेकिन जब आप और गहरा श्रद्धान और ज्ञान करने के लिए जब आप अंतर से उद्वेगित हो गए, ज्ञान उपयोग की अनंत गहराई को स्वलक्ष्य पूर्वक जिन भगवान के वचनों को जब आप कहने का उद्यम करोगे, तो आप देखना एकदम से आपको कोई ना कोई अंतराय की लहर आएगी आएगी। बुद्धि में चलने वाले जो विकल्प हैं वो दिखने लगेंगे, संयोगात्मक अवस्थाएं दिखने लगेंगी, नाना प्रकार के संयोग दिखने लगेंगे, नाना प्रकार की अन्य चीज़ें लुभाएंगी आपको। और जो जो ये चीज़ें लुभाएंगी, कर्म प्रकृति लुभाएंगी आपको, कहीं भाव लुभाएंगे, कहीं भावधारा लुभाएंगी, कहीं संयोग लुभाएंगे, कहीं पुण्य के उदय लुभाएंगे, कहीं पाप के उदय आपके उपयोग को लुभाएंगे, कहीं राग की परिणतियाँ आपको अपनी ओर खींचेंगी, कहीं द्वेष की परिणतियाँ आपको अपनी ओर खींचेंगी, कहीं प्रमाद, आलस, प्रपंच, निद्रा, ये नाना प्रकार की कर्म प्रकृतियाँ आपको अपनी ओर खींचेंगी। जैसे आप शुद्ध पुरुषार्थ की ओर बढ़ोगे वैसे ही।
और यदि आपका उपयोग इस इन प्रकृतियों की ओर खिंच गया, आपकी दृष्टि इन कर्म प्रकृतियों की ओर अशुद्ध पर्याय की ओर खिंच गई, तो आप अपने पुरुषार्थ से च्युत हो जाओगे। बस च्युत होने का मतलब मतलब आप अपने पुरुषार्थ से दूर हो जाओगे। और अपने पुरुषार्थ से दूर होने का अर्थ ये है कि अपने आत्म पुरुषार्थ से अलग होने का अर्थ ये है कि आप अज्ञान में धारा में बहोगे। जो अनादिकाल के संस्कार हैं, सुबह खाना, रात में पीना, पानी पीना, उठना बैठना, सोना जागना, शरीर की सार सांसारिक होने वाली मन वचन काय की सारी क्रियाएं, उठने बैठने से लेके सोने जागने से लेके शुभ से अशुभ से लेके जितना भी परिणमन है, चाहे वो मंदिर जाने का हो, चाहे घर में रहने का हो, चाहे कहीं का भी कुछ भी परिणमन हो, सुबह से लेके शाम तक के सारे संस्कारगत जो भी उपाय हो रहे हैं, जो भी क्रियाएं हो रही हैं, जो भी भाव हो रहे हैं, जो भी विकल्प हो रहे हैं, वह सारे के सारे अज्ञान में ही हैं, अज्ञान संस्कार में ही है। और आप यदि अपने पुरुषार्थ से च्युत हो रहे हो, अपने आत्म पुरुषार्थ से छूट रहे हो, तो आप इन अज्ञान संस्कार में ही एक में एक दूध पानी की तरह होकर बह रहे हो। और अज्ञान में यदि दूध पानी की तरह एक में एक होकर बह रहे हो, तो ये बात सौ परसेंट पक्की है कि अभी अभी वर्तमान में जीव को इतनी अंतरात्मा की इतनी जागृति नहीं है, चाहे आपको चाहे हमको, सबकी स्थिति यही है। तो भाई आप क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ? यहाँ हम इतना बार कहना चाह रहे हैं, ये हम जीवात्मा को सिर्फ इतना सा बोध कराना चाह रहे हैं, हम नहीं मतलब जिन भगवान की वाणी में इतना ही सत्य आ रहा है, जिन भगवान के वचनों में इतनी ही दिव्य देशना में एक ही सत्य आ रहा है कि हे हे भव्य आत्मन, कम से कम तुझे सत्य का बोध तो हो। आत्मा में जो अपना अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव है, ऐसे अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव का तुझे बोध तो हो, अंतर से बोध तो हो कि अरे प्रभु मैं तो ये अतीन्द्रिय शाश्वत चेतन में सत्ता हूँ, मेरा तो अनादि अनंत वीतराग ध्रुव स्वभाव है। ऐसी गहन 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 अंतर में, बहुत अंतर में उतर के, अपने अंतर आत्मा में उतर के ऐसी गहन स्वीकारता तो है हो तुम्हें। क्यों भाई ऐसी स्वीकारता क्यों हो? क्योंकि यदि ऐसी स्वीकारता ही तुम्हें गहरी होगी, गहन में गहन होगी, गहन में गहन यदि तुम अपने आत्म शुद्धात्म परमात्म स्वभाव को यदि बहुमान से स्वीकार कर रहे होगे, तो भगवान आत्मा तो तुम्हें कम से कम ये बोध तो आएगा कि अरे यार ये देखो अज्ञान में बहाव हो रहा है, अब तुम उससे निकल पाओ या ना निकल पाओ।
तुम उससे छूट पाओ या नहीं छूट पाओ, वहाँ से छूटने का मार्ग तो तुम्हारे सामने रहेगा कि देखो ये खड़ा हुआ मेरा निकल निर्विकल्प ज्ञान विज्ञान में मेरा स्वभाव, ये खड़ा हुआ मेरा निर्द्वंद वीतराग में चैतन्य स्वभाव, ये खड़ा हुआ मेरा परम अतीन्द्रिय आनंद में स्वभाव, ये है मेरी शाश्वत ध्रुव चेतना। बस मुझे इसी का आलिंगन करना है, इससे ही मिलन करना है, इस ध्रुव में ही रमना है, यही मेरा शाश्वत स्वभाव। कम से कम ऐसा अंतर में चैतन्यता का बोध तो रहे, अंश मात्र रहे, चाहे कैसे ही रहे। मैं तो ये अ-, अनादि अनंत शाश्वत चेतन स्वरूप परमात्मा हूँ। हम्म। मैं तो ये आदि अनंत अनादि अनंत चेतन शाश्वत स्वरूप अक्षय निधि का धारी अनंत चतुष्टय में परमात्मा सत्ता हूँ। ये जो कर्म की अवस्था चल रही है, जो ये कर्म से जुड़ान चल रहा है, जो ये अज्ञानता में जो भाव चल रहा है, ये अज्ञानता का भाव भाव रूप परिणमन यही कर्म विकार है, यही कर्म की अवस्था है, यही वो संयोगात्मक कर्म अवस्था है जिसे मुझे जीतना है, जिसे मुझे खंड खंड करना है, जिसे मुझे अपने आप से अलग जानना है। क्यों? क्योंकि ये मेरा आद्य अनादि शुद्धम स्वभाव नहीं है, ये मेरी आद्य अनादि शुद्धम चेतना नहीं है, ये तो विकारी परिणमन है। और ये मेरी आद्य अनादि शुद्धम चेतना से, मेरे अनंत चतुष्टय में स्वभाव से एकदम अलग है, बिल्कुल अलग है, मेरी ध्रुव वीतरागता से बिल्कुल अलग है ये। ये सब बोध तो रहा है, ऐसा बोध तो रहा है कि मैं तो भगवान ममात्मा, कल क्या कहा था मैं आखिर में क्या कहा था गुरु महाराज ने, ममात्मा स्वभावम ध्रुव शुद्ध दृष्टम, मेरी आत्मा का स्वभाव तो शाश्वत ध्रुव ऐसा ही दिखे मेरी नजरों में, शुद्ध दृष्टम, ऐसी ही शुद्ध दृष्टि में दिखे मेरे कि मेरी आत्मा का स्वभाव तो शाश्वत और ध्रुव है। अब जब मेरी आत्मा का स्वभाव शाश्वत और ध्रुव है, अनंत ज्ञान और वीर से भरा हुआ है, अनंत दर्शन और ज्ञानमयी परमात्मा स्वरूप से लबालब भरा हुआ है, जब अपनी आत्मा का स्वभाव ऐसा अचिंत चिंतामणि चेतन रत्नाकर, शब्दों से पार, भाव से पार, एकदम स्वभाव मात्र है, चेतना मात्र है, निरावरण स्वरूप मात्र है। जब मेरा चेतन स्वभाव जब निरावरण चेतन स्वरूप मात्र है, तो हे भव्य आत्मान, जब वो निरावरण स्वरूप मात्र मेरा स्वरूप है, तो फिर आवरण की कोई चर्चा ही नहीं है, आवरण कोई चढ़ा ही नहीं सकता, आवरण का कोई भाव ही मेरे को छू ही नहीं सकता।
भाई अच्छा आवरण कोई चढ़ा नहीं सकता, आवरण का भाव कोई छू नहीं सकता, आवरण मुझमें आ नहीं सकता, तो भैया उपयोग तो ये परभाव में लगा हुआ है ना। बस यही तो विकार है कि उपयोग परभाव में लगा हुआ है। यदि तुम इस पल भी इन परभाव के चलने के काल में भी यदि तुम अपने शुद्धात्म शुद्ध अतीन्द्रिय आनंद जो तुम्हारी सत्ता स्वीकृत है तुम्हें, यदि तुम उस ओर अपना पुरुषार्थ लगाओ, उस ओर अपना बल लगाओ, अर्थात उस ओर दृष्टि करो, तो अब भी हाल ही तुम्हें ये चलने वाला जो विभाव है, ये चलने वाला वाला जो अशुद्ध परिणमन है, ये चलने वाला अशुद्ध परिणमन तुम्हें तुम्हारी अनंत अनादि अनंत शुद्ध चेतना से बिल्कुल भिन्न नजर आएगा, बिल्कुल भिन्न। भिन्न नजर आएगा का अर्थ भैया दो अलग अलग दिखेगा कुछ। हाँ, भिन्न नजर आएगा का अर्थ ये है कि तुम्हारी दृष्टि में भिन्न होगा, तुम्हारी स्वीकारता में भिन्न होगा, और वो स्वीकारता तुम्हें बरतती हुई दिखेगी। एक स्वीकारता होती है कि हाँ भाई स्वीकार कर लिया कि जीव जुदा पुद्गल जुदा, ये ये स्वीकारता पड़ी हुई स्वीकारता है। एक कोने में, एक कोने में स्वीकार कर लिया, आत्मानुभव हो गया, तो भैया स्वीकारता डली हुई है कि हाँ भैया बह भी रहे हैं कर्मों में, अज्ञान में बह भी रहे हैं, संसार में बह भी रहे हैं, मन मोह माया में बह भी रहे हैं, तो भैया स्वीकार तो कहीं ना कहीं किसी न कोने में पड़ा ही हुआ है कि ये जो कुछ भी हो रहा है सब विभाव रूप परिणमन हो रहा है। ये एक सहज स्वीकारता है जो कोने में पड़ी हुई है। लेकिन एक स्वीकारता होती है बरतती हुई। बरतती हुई स्वीकारता क्या होती है भैया? बरतती हुई स्वीकारता यह है कि वर्तमान में ही अपना स्वरूप शाश्वत ध्रुव स्वभाव, अपनी शाश्वत ध्रुव अनादि निरंतर चेतना, अपना शाश्वत अखंड अनानंद का नाथ वर्तमान में ही मैं ध्रुव हूँ, शुद्ध हूँ, ज्ञान विज्ञान में हूँ, ऐसा बरत रहा है, ऐसी स्वीकारता उपयोग में बरत रही है। और ऐसी स्वीकारता की वर्तना के बल पे ये जो भाव विभाव की स्थितियां हैं, ये जो भाव विभाव का परिणमन है, ये मेरा परिणमन नहीं है, ऐसा बोध हो रहा है, अंतर से ऐसा बोध जाग रहा है। हम्म। अंतर से ऐसा बोध, ऐसा बोध बना हुआ है, ऐसी स्वीकारता बरतती हुई दिखाई दे रही, ज्ञान में बरतती हुई दिखाई दे रही कि देखो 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 देखो, ये है शुद्ध बुद्ध निराकार चेतनमय परमात्मा, और देखो ये राग द्वेष विभाव सब ये है ही नहीं, पुद्गल का परिणमन है। वहां फिर अज्ञान रूप भाव में लिप्त होने का कि इसने क्या कर दिया, उसने क्या हो गया, ये संसार में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, फिर ये अज्ञान में भाव का एकत्र करने का भाव नहीं होता। फिर इन सबसे बाहर से जुड़ा, बाहर वस्तुएं जुड़ान करने की इच्छा नहीं होती, शरीर आदि से जुड़ान करने का कोई, गचड़े आदि से जुड़ने का कोई भाव नहीं होता। वहाँ शरीर आदि जुड़ान, बाहर की घटती हुई अवस्थाएं, वो सब एकदम भिन्न जानने में आती हैं कि अरे यार ये सब तो नाशवान है, ये मेरा परिणाम ही नहीं चल रहा। ऐसी स्वीकारता, बरतती हुई स्वीकारता, चलती हुई स्वीकारता, ज्ञान में चलती हुई स्वीकारता।
साधना की अपेक्षा शब्द देना है तो ऐसे ही कहना पड़ेगा कि ज्ञान में, वर्तमान में बरतती हुई, चलती हुई स्वीकारता कि हाँ मैं तो ध्रुव शुद्ध मुक्त, ध्रुव शुद्ध मुक्त अनंत चतुष्टय में परमात्मा हूँ। मेरा किसी बंधन से, किसी पर्याय से, किसी स्थिति से, किसी घटना वस्तु से मेरा कोई भी संबंध नहीं है। ऐसी स्वीकारता बरते आपको, बरते बरते प्रतीति में बरते, आपके आपके बोध में बरते, आपके अंतर के, आपके होश में बरते, अंतर में बरते क्या कि हाँ मैं तो वो शाश्वत शुद्ध स्वरूप परमात्मा ही हूँ बस। वही संयोगी भाव, संयोगी दशा, ये संयोगी स्थितियां, ये सब तो एक समय का कर्म उदय, एक समय की अशुद्ध धारा है। और देखो देखो देखो, बहुत सूक्ष्म बात सुनो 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 सुनो, ये सब तो एक समय की धारा है, एक समय की धारा भी है, एक समय की धारा भी है और एक समय की नश्वर धारा तो है ही ये सब अशुद्ध परिणमन। लेकिन भगवान जी ये एक समय की अशुद्ध परिणमन की धारा भी, ये एक समय की अशुद्ध परिणमन की धारा भी मेरे अनंत चेतन स्वभाव से भिन्न है। और मेरे अनंत चेतन स्वभाव से भिन्न है ये तो छोड़ो, नश्वर है ये तो छोड़ो, भगवान जी मेरी जो शुद्ध चेतना है इस एक समय की नश्वर पर्याय के बीच में भी अभी भी शुद्ध है, अभी भी बुद्ध है, अभी भी अपने आनंद स्वरूप में निमग्न है। और मैं चाहूं तो इस अशुद्ध परिणमन के काल में भी उस शुद्ध चेतना को अपनी दृष्टि में निहार सकता हूं, देख सकता हूं, स्वीकार कर सकता हूं। हम्म, बहुत बड़ी बात कही है हमने कि नश्वर है या शुद्ध पर्याय, ये बात तो बहुत अलग है, बिल्कुल सत्य है। मेरा स्वभाव नहीं है ये बात भी बिल्कुल सत्य है। मेरा इससे कोई संबंध नहीं है, मुझसे भिन्न है, ये भी बिल्कुल सत्य है। लेकिन उससे बड़ा सत्य ये भी है कि ये नश्वर पर्याय चलती रहे, कोई अंतर नहीं पड़ता। ये नश्वर पर्याय आती जाती रहे, कोई अंतर नहीं पड़ता। लेकिन इस नश्वर पर्याय के बीच में मैं अभी भी शाश्वत पिंड परमात्मा ही हूँ, ऐसा मैं जब चाहे जब स्वीकार कर सकता हूँ। और जिस समय मेरा उपयोग, जिस समय मेरी अंतरात्मा या मेरा अंतर हृदय इस सत्य को स्वीकार कर लेगा, इस सत्य का बहुमान उत्पन्न कर लेगा, इस सत्य की अंतर से महिमा प्रकट कर लेगा, इस सत्य की अंतर से जय जयकार उत्पन्न कर लेगा कि मैं ऐसे स्वाभिमान को जागृत कर लेगा कि अयम अप्पानाम, मैं आत्म स्वरूपी हूँ, अयम शुद्धप्पानाम, मैं शुद्धात्म स्वरूपी हूँ, मैं अनंत केवल ज्ञान स्वरूपी हूँ। जहाँ अपना आत्मा इसे आत्म स्वभाव के बहुमान को, स्वाभिमान को अंतर से ग्रहण कर लेगा, उस क्षण, उस घड़ी ही उसी क्षण, उस घड़ी ये सारा संसार पर्याय परिणमन विलीन हो जाएगा, अर्थात दृष्टि से दृष्टिगोचर नहीं होगा, आत्मा से भिन्न जानने में आएगा। ये स्वीकारता में, शुद्ध बुद्ध स्वरूप की स्वीकारता में किसी भी स्थिति में, किसी भी घड़ी में कर सकता हूँ। ये मेरा स्वयं का गुरु महाराज ने गाथाएं दी ना उपदेश सार में, ज्ञान समुच्चय सार जी में, कि ममात्मा सुखी स्वभावम, ये मेरा स्वयं का अपना स्वभाव है, मेरा स्वयं का स्वीकृत अपना स्वयं का स्वभाव है। ये मेरा स्वयं का अपना, अपना स्वयं का अपना चेतनमय स्वरूप है जो अनंत स्वरूप में ही प्रकाशित हो रहा है। मेरा अपना स्वभाव है। हम्म भैया ये मेरा अपना स्वभाव है, ऐसा कैसे विश्वास कर लें? किसने कहा ये मेरा अपना स्वभाव है, कैसे मान लें? तो देखो भैया, श्री केवलम ज्ञान विलोकी तत्व, श्री अर्थात सर्वश्रेष्ठ, केवलम अर्थात केवल ज्ञानी, ज्ञान केवल ज्ञान से संयुक्त, विलोकी तत्वम, श्री केवल ज्ञानी परमात्मा ने जैसा इस तत्व को अवलोकन करके कहा है, मैं तो उसकी बात कर रहा हूं, मैं अपनी बात नहीं कह रहा, मैं अपनी बात नहीं कह रहा, मैं किसी और की बात नहीं कह रहा, मैं किसी और की चर्चा नहीं कर रहा, मैं तो उन सर्वज्ञ देव की चर्चा कर रहा हूँ जो सर्वज्ञ हैं, जो लोक की चराचर व्यवस्था को एक समय में कि जिनके ज्ञान में झलक <coughs> झलक रही है, जो सर्व के ज्ञाता हैं, सर्व के दृष्टा हैं, जो तीनों काल को एक समय में जानते हैं, जो तीनों काल के समस्त द्रव्य के समस्त पर्यायों के सारे परिणमन को एक समय में अवलोकित कर रहे हैं, ऐसे परम केवल ज्ञानी श्री केवल ज्ञानी परमात्मा विलोकी तत्वम, जैसा तत्व को विलोक अर्थात देख रहे हैं, जैसा अनुभव कर रहे हैं, जैसा उनकी दृष्टि में उनकी प्रतीति में वो तत्व झलक रहा है, मैं वैसा कह रहा हूँ, मैं वैसा बता रहा हूँ, मैं वैसा सुना रहा हूँ। मतलब ये जिन भगवान की वाणी का मैं वैसा संकनाद कर रहा हूँ, ज्ञानी वैसा जिन भगवान के वचनों का अनुभव कर रहा है, कैसा अनुभव कर रहा है कि शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, मेरी चेतना तो आदि अनंत से शुद्ध है, शुद्ध है, शुद्ध है और शुद्ध ज्ञानमयी प्रकाशित हो रही है, और ऐसी शुद्ध ज्ञानमयी प्रकाशित होती मेरी सत्ता ही शुद्धात्म तत्वम, मेरा शुद्ध तत्व शुद्धात्मा है। ऐसा श्री केवलम ज्ञान विलोकी तत्वम, ऐसा ही केवल ज्ञानी परमात्मा ने शुद्ध तत्व को अनुभव किया है।
ऐसा ही प्रकाशवान शुद्ध स्वरूप केवल ज्ञानमय अनंत चतुष्टय में स्वभाव केवल ज्ञानी परमात्मा ने अपने स्वानुभव से देखा है, वैसा ही अपने स्वानुभव में उनने चखा है और वैसा ही स्वानुभव उन्होंने हमारे लिए कहा है। क्या कि ये ही तुम्हारा शुद्ध प्रकाशवान, तुम्हारा अपना शाश्वत और ध्रुव स्वभाव है, तुम्हारा शुद्ध तत्व शुद्ध आत्मा है। ऐसा ही उनने अनुभव किया, ऐसे ही उनने देखा और ऐसे ही अपने से कह दिया कि भैया शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, जो अनादि अनंत काल से स्वभाव से ही शुद्ध है, अनादि अनंत काल से जो स्वभाव से ही सिद्ध है, अनादि अनंत काल से स्वभाव से ही परिपूर्ण है, अनादि अनंत काल से स्वभाव से ही शाश्वत है, ध्रुव है, अटल है, अचल है, केवल ज्ञानमयी है, अनंत चतुष्टय का धारी है, वही शुद्धम प्रकाशम, वही अभी इस समय शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है, शुद्ध दर शुद्धता रूप ही जानने में आ रहा है, शुद्धता रूप ही देखने में आ रहा है, शुद्धता रूपी अनुभव में आ रहा है, और वह शुद्धता रूप बरतने वाला, वह शुद्धता रूप वेदन में आने वाला, वह शुद्धता रूप सहकारिता में आने वाला, वह शुद्धता रूप सहकार में आने वाला, शुद्धता से प्रकाशित प्रकाशवान शुद्धात्म तत्वम मेरा अपना ही शुद्धात्म तत्व है, मेरा अपना ही शाश्वत शुद्धात्म तत्व शाश्वत चेतन स्वरूप है, मेरा ही अपना शाश्वत चेतन स्वरूप है, मेरा ही अपना ज्ञान विज्ञानमय स्वरूप है, मेरे ही अपनी ध्रुव चेतना है, हम्म, मेरा ही अपना ध्रुव चैतन्यमय स्वभाव है, अपना मेरा खुद का ज्ञ चैतन्यमय स्वभाव, अपना मेरा खुद का अतीन्द्रिय चैतन्य चमत्कार, लोकालोक को प्रकाशित करने वाला, सर्वलोक में दैतिक प्रमाण ज्योति की तरह जगमगाने वाला, अरम अरम सर्वन्यम सर्वशुद्धम, ऐसे अपने वीतराग स्वभाव की ललकार करने वाला कि मैं शुद्ध हूँ, शुद्ध हूँ, शुद्ध हूँ, अपने इसे शाश्वत ध्रुव स्वभाव की अहंकार करने वाला, अपने शाश्वत ध्रुव स्वभाव की ललकार करने वाला, अयम आत्म तत्वम, एक तत्व को कहने वाला, अंतर से अंतर से अंतर ज्ञान की स्वीकारता से उठने वाला, अंतर हृदय की अंतर ज्ञान की जीव की अंतर परिणति से उठने वाला कि ये स्वाभिमान कि हाँ मैं ध्रुव चैतन्य में परमात्मा हूँ, प्रकाशवान सत्ता हूँ, शुद्धात्म स्वरूप आत्मा हूँ, ऐसी जो गहन स्वीकारता है, ऐसा जो गहन स्वाभिमान है, अपने स्वरूप का जो बहुमान है, बस वे ही उपलब्ध करने की आज्ञा श्री केवल ज्ञानी परमात्मा ने अपने को दी है।
केवल ज्ञानी परमात्मा ने कहा, भैया क्या कहा है कि भैया आप कुछ मत करो, कहीं मत देखो, कुछ मत मानो, कुछ स्वीकार मत करो। तो केवल ज्ञानी परमात्मा से पूछो क्या करें, फिर करे कुछ करो ही मत। फिर शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, जो तुम्हारा शुद्धात्म तत्व अनादि अनंत काल से शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है, उस शुद्धात्म तत्व को ही जैसा मैं केवल ज्ञान में झलकता हुआ निर्विकल्प आनंद में देख रहा हूँ, वैसे ही तुम अपने में स्वीकार करके तुम भी अपने निर्विकल्प आनंद की ओर अग्रसर हो जाओ, अपने में जम जाओ, शुद्धता से प्रकाशित होते हुए ऐसे चैतन्यमयी स्वभाव का ही शुद्ध रूप अनुमोदन करो कि हाँ, यही मेरा अद्वितीय अद्भुत चैतन्यमयी अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव है, जिसकी महिमा अनंत है, जिसका गौरव अनंत है, जिसकी जय जयकार तीनों लोकों में हो रही है, जिसकी महिमा तीनों लोक गा रहे हैं, जिसका, जिसका शंखनाद पूरे अनंत जिनेन्द्र अनंत केवल ज्ञानी परमात्मा तीनों लोकों तीनों काल में जिसकी दिव्यध्वनि खिल रही है, वह स्वयं प्रकाशित होता हुआ मेरा ही शुद्ध प्रकाशमान अनादि अनंत काल से शुद्ध मेरा प्रकाशमान मेरा ही शुद्धात्म स्वरूप है, मेरा ही अपना तत्व है, ऐसा अपना मेरा शुद्ध तत्व शुद्धात्मा। मैं नहीं कह रहा, श्री केवल ज्ञानी परमात्मा कह रहे हैं। तो मिला लो गाथा नंबर सात, श्री मालारोहण जी ग्रंथाधिराज गुरु महाराज प्रारंभ से कहते हैं, श्री केवलम ज्ञान विलोकित तत्वम। मैं तो केवल ज्ञानी परमात्मा के अवलोकन को कह रहा हूँ, मैं तो केवल ज्ञानी परमात्मा की दृष्टि को कह रहा हूँ, मैं तो केवल ज्ञानी परमात्मा के अनुभव को कह रहा हूँ। केवल ज्ञानी परमात्मा स्वयं अपने अनुभव को कह रहे हैं और उनके अनुभव में आ रहा है कि आत्मा राग में नहीं है, द्वेष में नहीं है, कर्तत्वमयी नहीं है, भोक्तत्वमयी नहीं है, जन्म मरणमयी नहीं है। अरे उत्पाद वे रूप यह आत्मा नहीं है, उत्पाद वे रूप तो पर्याय की परिणमन की धारा है। ये आत्मा तो शुद्ध आत्मा, शुद्ध प्रकाशवान अनंत ज्ञान सूर्य की तरह है, जिसमें लोक और अवलोक झलक रहे हैं, जिसमें तीनों काल झलक रहे हैं, जिसमें आनंद परमानंद झलक रहा है, जिसमें अतीन्द्रिय सुख झलक रहा है। यह आत्मा तो ऐसे परमात्म स्वरूप रूप है, ऐसा प्रकाशवान सत्य है, ऐसा आनंदमय तत्व है, ऐसा शुद्ध वीतरागमय तत्व है। ऐसे, ऐसे अनंत वीतरागमय अपने शुद्ध तत्व की स्वीकारता करो कि हाँ यही मेरा अनादि अनंत स्वभाव है। इसे कहते हैं बरतती हुई स्वीकारता। अब यदि ऐसी बरतती हुई स्वीकारता इस साधक के हृदय में आ जाए ना, तो उसे राग में भी अच्छा ना लगे, द्वेष में भी अच्छा ना लगे, निंदा में भी अच्छा ना लगे, बुराई में भी अच्छा ना लगे, शरीर में क्या हो रहा है तो पता ना लगे, और बाहर कौन क्या कर रहा है पता ना लगे। उसको तो ये बरतती स्वीकारता में आनंद आएगा। आहा, मेरा शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व।
उसे दुर्बुद्धि नहीं पेर पाएगी, उसे अज्ञानता नहीं पेर पाएगी, उसे कुज्ञान नहीं चलेगा। और यदि ये दुर्बुद्धि कुज्ञान आदि की सल आएंगी भी तो अपने स्वरूप की स्वीकारता के बल पे इनको नश्वर और क्षणभंगुर जानेगा। इनमें ज़्यादा देर उलझने वाला नहीं है, इनमें रत रहने वाला नहीं, इन चिंताओं में, इन दुर्बुद्धियों में रमण करने वाला नहीं है। उसके लिए रमण करने के लिए उसका आत्म स्वभाव है ना, उसके रमण करने के लिए उसका आत्म स्वभाव है ना, उसे प्रत्येक द्रव्य का परिणमन स्वतंत्र दिखेगा, उसे प्रत्येक व्यक्ति का परिणमन स्वतंत्र दिखेगा, उसे एक एक समय की धारा स्वतंत्र दिखेगी, कोई कर्ता नहीं दिखेगा, कोई भोक्ता नहीं दिखेगा, सब जीव स्वतंत्र, सब जीव स्वतंत्र, सब जीवों का परिणमन स्वतंत्र है, सब जीवों के भाव स्वतंत्र है, उनके शरीर से होने वाला परिणमन स्वतंत्र है। भैया सारा वस्तु का, तीनों लोकों का परिणमन, प्रत्येक द्रव्य की अवस्था स्वतंत्र है, कोई किसी का कर्ता धर्ता नहीं है। ऐसे संपूर्ण विश्व को प्रकाशित करने वाला मेरा शुद्ध आत्मा ही शुद्धम प्रकाशम, शुद्धता से प्रकाशवान अर्घविंद चेतन स्वरूप भगवान आत्मा है, निर्विकल्प ध्रुव चेतना है, जिसमें कोई अज्ञान भाव नहीं है, जिसमें कोई विवाह भाव नहीं है, जिसमें कोई संसार भाव नहीं है, जिसमें कोई मन नहीं है, जिसमें कोई मोह नहीं है, जिसमें कोई माया नहीं है, जिसमें कोई कर्तृत्व नहीं है, जिसमें कोई अहम नहीं है, जो आद्य मनादि शुद्धम, ये शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व, जो अनादि से शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है। अब भैया ऐसी महिमा सुनते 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 एक भव्य जी पूछ बैठा, गुरुदेव ऐसा श्री केवल ज्ञानी परमात्मा के अवलोकन में आ रहा है वो तत्व, और गुरुदेव कैसा तत्व? शुद्धात्मा रूप, और वो भी कैसा? अनादि से शुद्धता रूप प्रकाशित होता हुआ। हे गुरुदेव ऐसा शुद्धता से प्रकाशित होता हुआ वह तत्व किनको दिखाई देगा? वहां तो केवल ज्ञानी को दिख रहा है और यहाँ आप बता रहे हो, लेकिन गुरुदेव आप कह रहे हो ऐसा अतीन्द्रिय तत्व है, ऐसा शुद्ध आत्म प्रकाशवान स्वरूप है, ऐसा आनंदमय स्वरूप है, ऐसा अनंत सुखमय स्वरूप है, लेकिन गुरुवर ऐसा शुद्धात्म में प्रकाशवान चेतन में स्वभाव कैसे अनुभूति में आएगा और किसकी अनुभूति में आएगा? तो आचार्य देव कह रहे हैं, अरे भगवान सम्यक ज्ञानम, जो जीव सत्य ज्ञान को स्वीकार करेंगे, जो जीव सम्यक ज्ञान को अंगीकार करेंगे, चरणंत सुख्यम, उन जीवों के आचरण में ऐसा सुखमय, अनंत सुखमय अपना शाश्वत स्वरूप जानने में आएगा और देखने में आएगा, उन्हें अपनी आत्मा का सुख मिलेगा। सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, सम्यक में आचरण करने वालों को यह अनुभूतियों का उदय होगा, सम्यक में आचरण करने वालों को ये शुद्ध स्वभाव का प्रकाश दिखाई देगा। सम्यक में आचरण करने वालों के लिए ये बुद्धि की चर्चा से परे एक अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव का सहकार होगा।
तो सम्यक्त में आचरण करेंगे। सम्यक्त ज्ञानम चरणंत सुख्यम, जिन्हें ऐसा सम्यक्त ज्ञान उत्पन्न हो जाएगा, सच्चा ज्ञान अंतर से हितकारी ज्ञान पहचानने में आ जाएगा, उन सम्यक्त के ज्ञान के आचरण में ये सुख रूप अनंत प्रकाशवान अपना शुद्धात्म स्वरूप आचरण में आएगा कि हाँ ये सुख में आनंद में स्वरूप ही मेरा स्वरूप है। ये विकल्प, ये कुबुद्धि, ये चिंता, ये ये बाहर की चर्चा, ये उधर उधर देखना, ये सब तो दुख के कारण है। पुत्र परिवार संयोग, धन पुत्र, मकान दुकान, ये सब संयोगात्मक स्थितियां, शरीर आदि की संभाल आदि, ये जितने भी कलरंजन जनरंजन मनोरंजन है, ये सब तो दुख के कारण है, दुख के साधन है, संसार परिभ्रमण को बढ़ाने वाले साधन है। लेकिन मेरी आत्मा का साधन तो, मेरी आत्मा का सुख तो मेरे चैतन्यमय स्वभाव में है, मेरे आनंदमय स्वभाव में है, मेरे निर्विकल्प स्वभाव में है। मेरा आत्मा तो अतीन्द्रिय परम सूक्ष्म स्वरूप आनंद परमानंदमय ज्ञान विज्ञान में स्वरूप वाला है। ऐसा सच्चा वस्तु स्वरूप का ज्ञान जिन ज्ञानी साधकों के हृदय में है, वह ज्ञानी साधक ऐसे परम शुद्धात्म चेतन स्वभाव को स्वयं में प्रकाशित होता हुआ देखेंगे। और जो ऐसा प्रकाशित होता हुआ देखेंगे उनकी सारी अज्ञानता धुल जाएगी, सारा कर्तृत्व भाव धुल जाएगा, सारा पर पर्याय को देखने का भाव गल जाएगा और स्वभाव का भाव उत्पन्न हो जाएगा, चेतना का भाव उत्पन्न हो जाएगा, अंतर से उत्पन्न हो जाएगा। मैं तो शाश्वत चेतना हूँ, ध्रुव चेतना हूँ, ध्रुव जो कभी मिटता नहीं, जो कभी कहीं बिगड़ता नहीं, जिसका कभी अंत नहीं होता, ऐसा ध्रुव शाश्वत स्वभाव मेरा स्वभाव है। ऐसा अनादि निधन ध्रुव शाश्वत स्वभाव मेरा स्वभाव है। ऐसे स्वभाव का बोध कि भैया मैं तो ऐसा ध्रुव आनंदमय, ध्रुव आनंदमय, ध्रुव आनंदमय, ध्रुव आनंदमय चैतन्य स्वरूप, स्वरूप चैतन्य स्वरूप, मात्र चैतन्य स्वरूप परमात्मा ही हूँ। मेरी मत मानो, गुरुदेव की मान लो। सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, चरण सम्यक ज्ञान में आचरण ही सुख का कारण है। अब यहाँ कोई कहेगा भैया अभी सम्यक ज्ञान कहाँ हो जाएगा? हरे पगले अज्ञानी अन्यानी अन्यान मऊ, अज्ञानी अज्ञान में ही बात करेगा, संसारी संसार में ही बात करेगा। जैसे कुबुद्धि का रस पड़ा हो वो यही कहेगा भैया इस भूमिका में सम्यक ज्ञान कहाँ से आ जाएगा। जैसे कुबुद्धि का रस हो वो यही कहेगा, जैसे इंद्रिय विषय भोगों का रस हो वो यही कहेगा, जिसे लड़ाई झगड़े में आनंद आता हो, जिसे दोष दोषारोपण में आनंद आता हो, जिस जीव की दृष्टि पर्याय पे हो, बेशक स्वाच्छंदी पर्याय दृष्टि वाला जीव यही कहेगा कि इस इस दृष्टि में सम्यक ज्ञान कहाँ से आएगा, इस स्थिति में सम्यक ज्ञान कहाँ से आएगा। वो क्योंकि रुचि पर की पड़ी है ना, वो उसके उसके पास यही प्रश्न है और कोई दूसरा प्रश्न ही नहीं है। वो सम्यक ज्ञान के स्वरूप को ही नहीं जानता ना।
क्योंकि सम्यक ज्ञान का अर्थ ये हो जाता है, सम्यक ज्ञान का अर्थ ये हो जाता कि बरतती हुई स्वीकारता। मैं पहले ही कह दिया था कि जिसको स्वीकारता में बरत रहा है कि मैं ये चैतन्यमय परमात्मा ही हूँ, जिसे ऐसी बरतती हुई स्वीकारता है उसे सम्यक ज्ञान है, सच्चे ज्ञान का अंकुरण है। उसे सच्चे ज्ञान के अंकुरण में अपने आत्मा का अतीन्द्रिय सुख आएगा, अपने आत्मा का सुख जानने में आएगा, अपने आत्मा का सुख पहचानने में आएगा, और ऐसी अपनी आत्मा का सुख जानने और पहचानने में आएगा तो वह आत्मा बाकी पर्यायों से, पर परिणमन से अपनी दृष्टि अपने आप ही मोड़ लेगा, अपने आप ही अज्ञानता से विरक्त हो जाएगा, अपने आप ही कुज्ञान को छोड़ देगा, अपने आप ही पर की चिंताओं को छोड़ देगा, अपने आप ही दोष दोषारोपण रूप प्रवृत्तियां उसकी छूटती जाएंगी, अपने आप पर पर्याय की ओर देखना, कसाय आदि के भाव उसे बुरे लगेंगे और वो छोड़ता जाएगा, अपने आप ही छोड़ता जाएगा, अपने आप ही छोड़ता जाएगा। जब सब कुछ स्वतंत्र है, जब सब वस्तु स्वरूप से स्वतंत्र जानने में आएगा, सच्चे ज्ञान में जब चराचर पूरी संसार की लौकिक व्यवस्था कर्मोदय रूप परिणमन जानने में आएगी, तो फिर वे कर्मों को उदय में एक में एक होके कर्मोदय को नहीं बढ़ाएगा। शरीर में एक में होके होके शरीर शरीर आदि अवस्थाओं में, परिणाम आदि अवस्थाओं में एक में एक होके वो इन संसार के परिभ्रमण को नहीं बढ़ाएगा। वे तो इन सब अवस्थाओं के बीच में अपने पुरुषार्थ के अनुसार अपने ध्रुव तत्व को स्वीकार करके अपनी दर्शन ज्ञान की निर्मलता को बढ़ाएगा, अपनी श्रद्धा को बढ़ाएगा, अपने ज्ञान को बढ़ाएगा, अपने चारित्र को बढ़ाएगा। वे तो एन केन पिकड़ेण शरीर आदि की देह आदि की क्रियाओं से परे अपने अतीन्द्रिय चेतन में निराकार स्वभाव के सहकार को बढ़ाएगा कि हाँ मेरा स्वभाव तो शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व। हम्म। देह आदि के परिणमन से परे है, मन आदि के परिणमन से परे है, अज्ञान आदि के परिणमन से परे है, निराकार है, ब्रह्म है और शुद्ध है। उस शुद्ध प्रकाशवान सत्ता में कोई भी इंद्रिय का अशुद्ध परिणमन प्रवेश कर सकता नहीं है, चाहे काम हो, चाहे भोग हो, चाहे राग हो, चाहे द्वेष हो, चाहे कर्तृत्व हो, चाहे भोक्तृत्व हो, चाहे मन की स्थिति हो, चाहे बुद्धि की स्थिति हो, चाहे कोई सी भी स्थिति हो, कोई भी अशुद्ध स्थिति मेरे चैतन्य स्वभाव को स्पर्श करने में संभव सक्षम नहीं है। मैं ऐसा शाश्वत जागृत चैतन्यमय ध्रुव ज्ञान विज्ञान में स्वभाव वाला हूँ। ऐसा बोध, अंतर से बोध, अंतर्बोध, ऐसा चैतन्य में स्वभाव वाला हूँ जिसका किसी से, किसी से, जिसका किसी भी अवस्था से, किसी भी स्थिति से, किसी भी पर्याय से कोई भी संबंध नहीं है, रंच मात्र भी कोई संबंध नहीं है।
काम से भी नहीं, नहीं, भोग से भी नहीं, नहीं। तो भाई क्या करें, काम भोग में लगे रहे। अरे भगवान, जिसको देह आदि से भिन्नता भाषित होगी, जिसे अशुद्धता अशुद्धता में नजर आएगी, अशुद्धता देह आदि में नजर आएगी और शुद्धता अपने में नजर आएगी, भैया उस शुद्धता की नजर के बल पे अशुद्धता उसके जीवन से हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। पहले शुद्धता की नजर तो प्रकट हो, शुद्धता की स्वीकारता तो प्रकट हो। अंतरात्मा से अपने शुद्ध चिद्रूप चिदानंदमय स्वरूप की बरतती हुई स्वीकारता तो उत्पन्न हो। अभी तो एक बार स्वीकार करके भूल रहा है जीव, उसको हर परिणमन, अशुद्ध परिणमन के काल में हर समय, एक भी समय ऐसा नहीं जब अशुद्ध परिणमन नहीं चल रहा। ऐसा थोड़ा जब भोजन कर रहा हो जब भी तुम्हें भूख का भाव हो, हर समय अशुद्ध परिणमन है। एक समय जब तुम भोजन नहीं कर रहा है उस समय भी भोजन करने की आसक्ति तुम्हारे पास है। जिस समय तुम राग द्वेष नहीं कर रहा है उस समय भी राग द्वेष की परिणति तुम्हारे पास है। मतलब बाहर में कसाय रूप लोभ नहीं दिख रहा, बाहर में कसाय रूप लड़ाई झगड़े नहीं दिख रहा है, बा-, का-, बा-, बाहर में भोजन रूप परिणति नहीं दिख रही, बा-, बा-, बाहर में काम, काम से बंद रूप परिणमन नहीं दिख रहा, भोग से बंद रूप परिणमन नहीं दिख रहा, विकथा रूप सा परिणमन नहीं दिख रहा। तो भैया बाहर में संयोग रूप कसाय का परिणमन नहीं दिख रहा, इसका अर्थ ये थोड़ी ना है कि कसाय खत्म हो गई। कसाय तो जीव के अंतर में जहां की तहां बनी हुई है, अज्ञानता तो जीव के अंतर में जैसी की तैसी पड़ी हुई है, लोभ काम स्वार्थ आदि के संस्कार तो जैसे कि तैसे परिणमित हो रहा है, इच्छाएं कामनाएं वासनाएं तो जैसी की तैसी पड़ी हैं। फिर तो भैया ये सारी कामनाएं, ये सारी वासनाएं, ये सारी इच्छाएं, ये सारी अशुद्धता जहां की तहां पड़ी हुई है। तो भैया क्या कहना चाह रहे हो दद्दा, अशुद्धता से एक समय के लिए भी रहित नहीं है ये जीव। तो फिर कहना क्या चाह रहे हो? तो भगवान आत्मा ये कहना चाह रहे हैं, जब अशुद्धता हर पल है, हर क्षण है, हर घड़ी है, तो इस अशुद्धता को क्षीण करने वाला एकमात्र अपने शाश्वत ध्रुव स्वभाव का गहन बोध है, गहरी श्रद्धा है, गहरी स्वीकारता है। हर अशुद्ध परिणमन के काल में मुझे अपने स्वभाव का स्वीकार, स्वीकारता, स्वीकारता। ये तो एक समय की भाव दशा है बाहर की, व्यवहार की, लेकिन मैं इस एक समय की अवस्था, भाव अवस्था से परे आदि अनादि शुद्ध शाश्वत चेतन स्वभाव हूँ, शाश्वत अखंड आनंद का नाथ, ज्ञान विज्ञान में स्वरूप वाला ध्रुव शुद्ध परमात्मा। हम्म, ध्रुव शुद्ध परमात्मा जिसका किसी पर्याय से, किसी परिणमन से और किसी पर पर्याय परिणमन की अवस्था से कोई भी संबंध नहीं है। ध्रुव हूँ, शुद्ध हूँ और मुक्त हूँ।
ऐसी गहन अंतर से स्वीकारता जिनके अंतर हृदय में है, ऐसी गहन अंतर से मजबूत स्वीकारता जिनके अंतर हृदय में हो, वह ज्ञानी साधक इन संसार के समस्त बंधनों से, समस्त अज्ञानता से, समस्त विकारिक भाव से छूट जाते हैं, सबसे छूट जाते हैं। हम्म। सबसे छूटने का एक ही उपाय है, वो है अपना चैतन्यमय ध्रुव स्वभाव। सबसे मुक्त होने का एक ही उपाय है। हर स्थिति से, हर परिस्थिति से, हर भाव धारा से, हर कर्तृत्व भुक्तत्व की धारा से, हर प्रकार की कर्म धारा से मुक्त होने का एक ही उपाय है, बस अपने स्वभाव का चलता हुआ सहज श्रद्धान अंतर अंतरात्मा से गहरी स्वीकारता रहे बस। ये स्वीकारता के बल पे अपने आप ही आपका उपयोग अंतरोन्मुख होगा। क्योंकि मेरा स्वभाव, अच्छा बताओ, मेरा आत्मा अपने आत्मा में सहज स्वीकृत हो, इससे बड़ा पुरुषार्थ और क्या हो सकता है। मेरा आत्मा अपनी आत्म सत्ता को, मेरा चैतन्यमय स्वरूप अपनी चैतन्यमय स्वरूप की अनंत सत्ता को सहज स्वीकार करके अपने स्वभाव के गौरव में रहे कि हाँ मैं ये स्वरूप हूँ, मेरा ये चैतन्यमय स्वभाव है, इससे गहरा पुरुषार्थ और क्या हो सकता। जहाँ चेतना ही चेतना को स्वीकार कर ले, जहाँ आत्मा ही आत्म स्वभाव को स्वीकार कर ले, वहाँ कर्म और कर्म धाराएं कितनी देर टिकेंगी, मन और मन की धाराएं कितनी देर टिकेंगी, ये भाव शरीर आदि परिणामन कितने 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 टिकेंगे, दो चार पाँच छः बस। जहाँ चेतना चेतना को स्वीकार कर लेगी, जहाँ ज्ञान ज्ञान को स्वीकृत कर लेगा, जहाँ श्रद्धान श्रद्धान को स्वीकार कर लेगा, अरे जहाँ आत्मज्ञानी ज्ञानी साधक ज्ञान रमणता को अपने आत्म चारित्र को स्वीकार कर लेगा, निश्चय चारित्र को अपने ध्रुव शाश्वत स्वभाव को स्वीकार कर लेगा, वहाँ ये कर्म ज्यादा देर ठहरने वाले नहीं है। ये कर्म तो क्षण मात्र में मिला जाएंगे। ये कर्म संयोगी भाव दशा, ये विभाव भाव की धाराएं, ये अशुद्ध पर्याय परिणाम, ये तो क्षण मात्र में मिला जाएगा। तो मैं कैसे मिला जाएगा क्षण मात्र में? श्री केवलम ज्ञान विलोकी तत्वम, ये गाथा में जो कहा जा रहा है ना कि इस केवल ज्ञानी परमात्मा के अनुसार जो अपने तत्व को अवलोकन करेंगे, जैसा केवल ज्ञानी परमात्मा ने तत्व को देखा है वैसा ही जो देखेंगे कि मैं शुद्ध आत्मा हूँ, अनादि से शुद्ध शुद्ध स्वरूप रूप ही प्रकाशित हो रहा हूँ, ऐसा ही जो अपने तत्व को देखेंगे, ऐसा ही जो अपने स्वरूप को देखेंगे, वह ज्ञानी साधक, वह ज्ञानी भव्य आत्मा क्या करेंगे? सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, सम्यक ज्ञान के अंकुरण को उत्पन्न कर लेंगे, हितकारी ज्ञान को उत्पन्न कर लेंगे, सच्चे ज्ञान को उत्पन्न कर लेंगे। और सच्चा ज्ञान वो है जिसमें स्वरूप स्वीकारता से आ रहा, अंतर हृदय की अनंत गहराइयों से स्वरूप स्वीकारता में जिनके आ रहा है, उन जीवों का ज्ञान सच्चा ज्ञान है। सम्यक चरणम, सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, उनका ज्ञान सच्चा ज्ञान है और उनके सच्चे ज्ञान के आचरण में सुख है। भाई काय का शुद्ध है? कैसा सुख है? कौन सा सुख है? अतीन्द्रिय शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, अपने आत्मा का अतीन्द्रिय सुख है, अतीन्द्रिय इंद्रियों से अतीत सुख है उन्हें, पारलौकिक सुख है, लौकिक सुख नहीं है। अच्छे से बोलने का, बताने का, खाने का, पीने का, करने का, धरने का, रखने का, रखाने का, राग का, देश का, उसे शारीरिक सुख नहीं है, ये सुख नहीं, दुख है। ये सब संसार की झूठी कल्पना है, अज्ञान का रस है। ये, ये नहीं है उसे। सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, अकर्ता अभोक्ता जो अपना निर्विकल्प ज्ञायक ज्ञान स्वभाव है, ऐसे अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव का सुख है और बढ़ती हुई ध्रुव चेतना का सुख है। मैं तो वह परम शाश्वत चेतन स्वभावी वीतराग परमात्मा ही हूँ। ऐसे अपने अतीन्द्रिय आनंद का सुख है, हम्म, हम्म। ऐसे अपने शाश्वत सुख का है, अपना शाश्वत सुख है। और ये ऐसा सुख है, ये ऐसा सुख है कि जिस ज्ञानी के ज्ञान में ये सुख आ जाता है, जिस ज्ञानी के ज्ञान में सुख अतीन्द्रिय आनंद के सुख का रस लग जाता है, वह ज्ञानी सारी पर्यायों को, परिणमन को, अरे बड़ी से बड़ी भार की धाराओं को भी, सब कर्म धाराओं को छोड़ के इस सुख के लिए अपने आप ही भागता है। इस आत्मिक सुख के लिए, आत्मिक आनंद के लिए अपने आप ही भागता है। वे विकल्प अपने आप ही छोड़ता है, वे विकल्प कसाय अपने आप ही छोड़ता है, वे बड़े से बड़े उपसर्ग के बीच में भी उन उपसर्गों से, उन देह आदि संयोगों से एकत्र अपने आप ही छोड़ता है और अपने अतीन्द्रिय आनंद के सुख को प्राप्त करने के लिए ललायत होके वह ज्ञान इन इंद्रिय विषय गो विषय मन वचन काय संयोग में रहते हुए भी वो ज्ञान इन संयोगों से अपनी रुचि तोड़ के, इन संयोगों से अपनी दृष्टि हटा के अपने अतीन्द्रिय सूक्ष्म स्वभाव की ओर खिंचता है, अपने आप ही खिंचता है। हम्म। संयोग कुछ भी रहे, संयोगी भाव दशा कुछ भी रहे, संयोगी परिणमन कुछ भी रहे, वे इस परिणमन के बीच में इस सारे परिणमन को छोड़ के, इस सारी परिणमन की दृष्टि को हटा के वे ज्ञान अपने आप ही स्वयं खिंचता है और अपने वीतराग स्वभाव की ओर खिंचता है, अपने आप ही खिंचता है, ऑटोमेटिक खिंचता है। भैया मैंने पहले ही कहा था, आज जो चर्चा कर रहा हूं मैं वो मात्र पुरुषार्थ की अपेक्षा से है, हम्म, कि चलता हुआ पुरुषार्थ।
ज्ञानी साधक के अंतर में बरतता हुआ पुरुषार्थ, ज्ञानी साधक के अंतरंग में उत्पन्न होता हुआ पुरुषार्थ, गहन और सूक्ष्म चर्चा है आज, बहुत कोई बिरले जीव के लिए है बस। हम्म, यहाँ गुरुदेव कह रहा है सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, ये इस ये सम्यक ज्ञान ही सुख का कारण है बस। इस, इस चलते हुए सम्यक ज्ञान में, इस बढ़ती हुई स्वीकारता में, इस बढ़ते हुए अनुभव में ही सुख का अनुभूति होगी। गुरु महाराज और क्या होगा? अरे वो कह रहा है फिर क्या, तत्वार्थ सार्धम तम दर्शनेत्वम। ये जो तत्वार्थ की साधना है, ये तत्व का जो श्रद्धान है, तम दर्शनेत्वम, ये मैंने तुम्हें बता तो दिया, अब तुम मान लो तो तुम्हारी मुक्ति, और नहीं मानो तो संसार की नुक्ति। देखो कह दिया उन्होंने, तत्वार्थ सार्धम, इस तत्व का ही तुम्हें श्रद्धान करना है, इस तत्व का ही तुम्हें ज्ञान करना है, इस तत्व की तुम्हें अनुभूति में रहना है, और जो सुबह से लेकर शाम तक जो तुम राग द्वेष करते हो ना, वह उसे छोड़ना है, उससे भिन्न रहना है, उसे अंतर से त्यागना है। ऐसे तत्वार्थ की साधना ही तम दर्शनेत्वम मैंने तुम्हें बता दी, मैंने तुम्हें दिखा दी, मैंने तुम्हें बता दिया कि तुम इस देह आदि से भिन्न एक निराकार परमात्मा हो। यदि अभी भी तुम देह आदि में एकत्र करके इस देह आदि के नाम पर रोते रहो, संयोग के नाम पर रोते रहो, तो मोक्ष मार्ग नहीं चलेगा। और इस देह आदि से भिन्न निराकार परमात्मा की अनुभूति करके यदि निराकार स्वभाव में तुम रत हो जाओगे, तत्वार्थ सार्धम, इसे शुद्ध प्रकाशवान तत्व का श्रद्धान कर लोगे, इसे ध्रुव शुद्धात्म स्वरूप का ज्ञान कर लोगे, तो गुरु महाराज कह रहे हैं सुख की प्राप्ति तो होगी होगी, और ये सुख की प्राप्ति तत्वार्थ सार्धम, यही तुम्हारा तत्व है जो प्रयोजनभूत है। सार्धम, इसी की तुम्हें श्रद्धा करनी है, इसकी तुम्हें साधना करना है, और तम दर्शनेतम, और यही मैं तुम्हें बार बार कह रहा हूँ, मानो तो और ना मानो तो, यही मैं तुम्हें बार बार कह रहा हूँ कि तुम्हें इसी की आराधना करना है, इसकी साधना करना है, और इसमें रत होना है, और बाहर के प्रपंचों से दूर होना, अंतर में ढलना है। तो भैया बाहर के प्रपंच से दूर होना मतलब कि सब करना धरना बंद कर दें? अरे नहीं भगवान, होने जाने वाले शरीर के होने जाने वाले परिणामन को अपने से भिन्न देखो, इसकी रुचि तोड़ो। रुचि किसी की रुचि करने में है, करने में मजा आता है, और किसी की रुचि करने में रोने में मजा आता है। रुचि तो है ही, यदि करने में मजा आ रहा है तो भी संसारी, और करते करते रोना रोने में मजा आ रहा है तो भी संसारी। यहाँ तो राग भी का संसार का कारण और द्वेष भी संसार का कारण, और कर रहा हो या ना कर रहा हो, हो रहा हो या ना हो रहा हो, करने में आ रहा हो या ना करने में आ रहा हो, दोनों स्थिति में जो भिन्न है, जिसे कोई गल, गला नहीं है, जिसे कोई शिकवा नहीं है, जिसे कोई भी संसार से एक में एक पना नहीं है, जिसे कोई भी भाव से कोई संबंध ही नहीं है, वह जीव सम्यक ज्ञानम चरणम सुख्यम, वह जीव सम्यक ज्ञान में आचरण कर रहा है, सच्चे ज्ञान में आचरण कर रहा है, और इस सच्चे ज्ञान का आचरण ही सुख को प्रदान कराएगा, आत्मिक सुख को उपलब्ध कराएगा।
सांसारिक सुख को नहीं। अभी तो पंखा चला लो तो सुख, भोजन कर लो तो सुख। हम्म, अभी तो सुख की परिभाषा ही गलत उल्टी है, अभी तो सुख की परिभाषा ही मिथ्या है। कोई अच्छे से बोल ले तो सुख, कोई बुरे से बोल ले तो दुख। अभी तो सुख दुख की परिभाषा ही बाहर में है, उल्टी है, मन के आधार पे है, मन की स्वीकारता पे है। लेकिन गुरु महाराज यहाँ कह रहे हैं सच्चा सुख, वास्तविक सुख तो सम्यक ज्ञान में आचरण करने में तुम्हें पता लगेगा कि सच्चा सुख किसे कहते हैं। तब तुम समझोगे कि ये बाहर में होने वाले उपद्रव ये सुख के कारण नहीं है। सुख का कारण तो मेरा अनंत चतुष्टय में जो स्वभाव है, जो मेरे अंतर में बरत रहा है, उसकी बरतती हुई स्वीकारता मेरे सुख का कारण है, उसकी चलती हुई प्रतीति मेरे सुख का कारण है, उसका चल, उसका चलता हुआ एहसास मेरे सुख का कारण है। सुख का कारण आत्म स्वभाव है, चेतनमय आत्म स्वभाव है। सुख का कारण मेरी ध्रुव चेतना है, मेरा शाश्वत ज्ञायक स्वभाव सुख का कारण है। तत्वार्थ साधम, ऐसे तत्व को साधने के लिए चातारंतरण गुरुदेव ने कहा है, तत्वार्थ, यही तत्व का अर्थ है, तुम ग्रहण कर पाओ तो कर लो। तत्व का अर्थ, ये सत्ताईस तत्व जितने का है ना, इनका अर्थ मात्र इतना सा है, सार्धम क्या कि ऐसी श्रद्धा कर लेना, ऐसी निष्ठा को जगा लेना, ऐसी वर्तना को प्रकट कर लेना, कैसी कि शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व, कि मैं शुद्धता रूप प्रकाशित शुद्ध तत्व ही हूँ। ऐसी सच्ची श्रद्धा को, ऐसे प्रकाशवान स्वभाव को अपने ज्ञान में स्वीकृत करके अपने आनंद में सुख में रहना, अपने आनंद सुख में रहना ही तत्वार्थ साधम, तत्वार्थ की साधना है। कौन ने कही? तो उनने पहले कह दिया, श्री केवल ज्ञानी परमात्मा ने देखी, उनने कही उत्तम दर्शनेत्तम, मैंने तुम्हारे लिए ऐसे दर्शन की विधि को बता दिया, आत्मदर्शन की विधि को मैंने तुम्हें दिखा दिया, तम दर्शनेत्तम, तुम इसी को देखना, ऐसा गुरु महाराज ने कह दिया। अब भैया तुम्हारी अपनी रुचि है कि तुम गुरु महाराज के वचनों को स्वीकार कर लो तो तुम्हें ऐसा आनंद प्रकट हो जाए। तुम ऐसे जिनेन्द्र भगवान के वचनों को स्वीकार कर लो तो तुम्हें ऐसे आत्मा में आनंद की अनुभूति उत्पन्न हो जाए, ऐसे सम्यक दर्शन ज्ञान का विभाव तुम्हें उत्पन्न हो जाए। और ये तुम स्वीकार ना कर पाओ तो चौरासी चौरासी उत्पन्न अनंत अनंत भाव, पूरी चौरासी लाख योनियों का परिणमन पड़ा है, पूरी चतुर्गति की यात्रा पड़ी है, अनंत चतुर्गति के संसार का परिभ्रमण पड़ा है। यदि स्वीकार ना कर पाओ तो भटकते रहो। कौन ने मना, कौन ने मना किया? भटकने के लिए भी पूरा है और संभलने के लिए भी उपदेश है। अब आपको काय में रुचि लग रही है? रुचि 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 अनुगामी पुरुषार्थ तत्वार्थ साधम तम दर्शनेत्वम। तत्वार्थ की साधना तो दे गुरुदेव बता रहे हैं, देह आदि से भिन्न निराकार चेतन स्वभाव की अनंत सत्ता को तो गुरुदेव बता रहे हैं, लेकिन अभी तुम्हें काम भोग इनमें ही एकत्रपना पड़ा हुआ है, मन के सुख दुख में तुम्हारा एकत्रपना पड़ा हुआ है, शरीर आदि संयोग में तुम्हारा एकत्रपना पड़ा हुआ है। तो भगवान गुरुदेव बता रहे हैं, वो तुम्हें दर्शा रहे हैं, अब तुम उसे स्वीकार कर पाओ तो ठीक, और नहीं कर पाओ तो बस प्रयास करो करने का। वह स्वीकार कर लोगे तो सच्चा ज्ञान उत्पन्न हो जाएगा, सुखकारी ज्ञान उत्पन्न हो जाएगा, हितकारी ज्ञान उत्पन्न हो जाएगा। और हितकारी ज्ञान में आचरण करोगे तो सुख ही सुख मिलेगा। काय का सुख मिलेगा? शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, जो शुद्धात्म स्वभाव से जो ज्ञान प्रकाशित हो रहा है, आनंद रूप सच्चा ज्ञान, जो आत्मा का सच्चा ज्ञान प्रकाशित हो रहा है, सच्चे ज्ञान का सुख मिलेगा, मति और शुद्ध ज्ञान की निर्मलता हो जाएगी। जिन आगम का अतीन्द्रिय ज्ञान मिलेगा, सम्यक मति सम्यक श्रुत हो जाएंगे, सुबुद्धि में जिनवाणी खिलेगी और आत्मिक सुख आएगा, अतीन्द्रिय आत्मा का भाव सूत्र की अनुभूति होगी, अंतर से भाव श्रुत का वेदन होगा, आहा मैं क्या अतीन्द्रिय आनंद में स्वरूप परमात्मा हूं। अंतर से भाव सूत्र का वेदन होगा, अंतर से आनंद का वेदन होगा कि मेरा स्वभाव तो चैतन्यमय और अतीन्द्रिय है। हम्म। अंतर से अनुभव में आएगा भगवान क्या कि मेरा आत्मा ही परमात्मा है। अंतर से आएगा अनुभव में अपना प्रयोजन भूत अनंत चतुष्टय में परमात्मा, जिसकी साधना करने के लिए गुरु महाराज कह रहे हैं कि साध लो, तुम्हें बता रहा हूं मैं। मतलब वो ऐसा कर्तृत्व भाव से नहीं कह रहा है, यहाँ तो चर्चा में ये बात आ रही है। उन्होंने तो सहजता में कह दिया तत्वार्थ सार्धम तम दर्शनेत्वम। मैंने ये माला रोहन जी माला को गूंथने के लिए, गुणों की माला को गूंथने के लिए लिखी थी, और मैं गूंथ रहा हूँ तो सहज गूंथने में आ रहा है क्या कि हे भव जीवो, ऐसे सम्यक ज्ञान के सुख और आनंद में ही रहना, ऐसे तत्व को, प्रयोजनभूत तत्व को ही साधते रहना, इसको ही श्रद्धा में रखना, इसकी स्वीकारता निरंतर रखना, इस तत्व को ही दर्शनेत्वम, बस तुम देखना, एक इस सत्य को ही देखना बस, इसके अलावा तुम्हें और कोई कुछ दिखाए, शुभ राग दिखाए, कोई अशुभ राग दिखाए, कोई पुण्य पाप के लिए ललचाए, मन तुम्हें नाना प्रकार के विकल्पों में घुमाए, बुद्धि तुम्हें नाना प्रकार के, नाना प्रकार की संसारिक लौकिक योजना में भरमाए, मन बुद्धि चित्त अहम से तुम संचय विभ्रम विमोह आदि शल्य शंका में उलझो, तो वो कह रहे हैं भगवान ऐसा काम मत करना, पर पर्याय की तरफ मत देखना, ऐसे अज्ञान में भाव में मत उलझना। तो फिर तम दर्शनेत्वम, जो तुम्हें देखने योग्य है वह तुम्हारा प्रयोजनभूत शुद्ध तत्व शुद्धात्मा ही है, साधने योग्य है वो तुम्हारा वीतराग अनंत चतुष्टय में स्वभाव ही है। इसलिए तुम्हें देखने के लिए तुम्हारा अनंत सुख है, अनंत प्रकाशमान ज्ञान ज्ञायक स्वरूप है। बस तुम देखना तो ऐसे ज्ञान में ज्ञायक स्वरूप को ही देखना बस।
ऐसे आनंद में आनंदमय स्वरूप को ही देखना। यदि ऐसे आनंद से आनंदमय स्वरूप को देखोगे ना, ऐसे ज्ञान में ज्ञान में स्वरूप को देखोगे ना, ऐसे स्वभाव से स्वभावमय सत्ता को, चेतनमय सत्ता को देखोगे ना, तो सब अज्ञान को ज्ञान भाव गल जाएगा और आनंद परमानंद में स्वरूप उपलब्ध हो जाएगा, शुद्ध स्वरूप उपलब्ध हो जाएगा। हम्म, आत्मा का शुद्ध चेतन स्वरूप उपलब्ध हो जाएगा, शुद्ध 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 शुद्ध, बिल्कुल शुद्ध, जिसमें कोई अशुद्ध, अशुद्धता नहीं है, जिसमें कोई भी अशुद्धता नहीं है, ऐसा शुद्ध स्वरूप प्रकट हो जाएगा। अब रुचि बताओ, रुचि आत्मा की रुचि बताओ। अब आप आत्मा की रुचि बताओ कि हाँ, कि आपको ऐसे शुद्ध स्वभाव की रुचि है या नहीं है। हम्म, रुचि, रुचि, क्योंकि रुचि अनुगामी पुरुषार्थ, जैसी रुचि है वैसे ही पुरुषार्थ होगा। जिस, जिस अनुसार रुचि है उस अनुसार ही तुम्हारा आचरण होगा। तुम तो रुचि बताओ, ये तुम्हारी रुचि शुद्ध है, शुद्ध में शुद्ध है, तुम्हारी रुचि यदि शुद्ध में शुद्ध है तो तुम्हारा पुरुषार्थ भी शुद्ध में शुद्ध होगा। भैया क्या है वो शुद्ध में शुद्ध पुरुषार्थ? हम्म, देख लो, गुरु महाराज ने पहले कह दिया था, सम्यक ज्ञान में आचरण करना शुद्ध में शुद्ध पुरुषार्थ है। भाई सम्यक ज्ञान में आचरण क्या है? तुम्हारी बरतती हुई शुद्ध प्रकाशवान शुद्धात्म सत्ता को अपनी दृष्टि में स्वीकृत रखना हर समय, ये शुद्ध में शुद्ध पुरुषार्थ है। किसने कहा है शुद्ध में शुद्ध पुरुषार्थ? कौन कर रहा है शुद्ध में शुद्ध पुरुषार्थ? वो कह रहे हैं साक्षात केवल ज्ञानी परमात्मा कर रहे हैं। और कौन किस और काय का प्रमाण लोगे? श्री केवलम ज्ञान विलोकी तत्वम, साक्षात केवल ज्ञानी परमात्मा ऐसे शुद्धात्म स्वरूप को अवलोकन कर रहे हैं। शाश्वत सुख का भोग, शाश्वत सम्यक ज्ञान केवल ज्ञान में ऐसे स्वरूप का भोग साक्षात सर्वज्ञ परमात्मा कर रहे हैं। अब जो कार्य सर्वज्ञ परमात्मा कर रहे हैं, जो कार्य जिनेन्द्र परमात्मा कर रहे हैं, वही सुख का, वही सच्चे ज्ञान का उपभोग करने के लिए, वही सुख का उपभोग करने के लिए तो मैं तुमसे कह रहा हूँ। सम्यक ज्ञान केवल ज्ञान की तो नोद है, और केवल ज्ञान का नाम ही तो सम्यक ज्ञान है। मति सुत अवधि मना पर्याय, ये सब उसके ही तो अंश है। सम्यक ज्ञान की तो पांच पर्याय हैं, मति श्रुत अवधि मना पर्याय केवल। वो, वो उस केवल ज्ञान में उस अनंत सुख का, उस सत्य का, उस शुद्धात्म स्वभाव का बोध कर रहा है, उस शुद्धात्म स्वभाव को प्रकाशित होता देख रहा है, वो केवल ज्ञान में देख रहा है, तो तुम मति और श्रुत ज्ञान में देखो। वो, वो उनका सम्यक ज्ञान केवल ज्ञान की पर्याय रूप है, तुम्हारा सम्यक ज्ञान मति श्रुत ज्ञान की निर्मलता रूप होगा। आत्म स्वभाव के अवलंबन से तुम्हारा ज्ञान मति श्रुत ज्ञान की निर्मलता रूप होगा, आत्म स्वभाव के अनुभव रूप होगा।
लेकिन दृष्टि तो रखो स्वभाव पे, उस चेतनमयी ज्ञायक ज्ञान विज्ञान में स्वभाव पे तुम दृष्टि तो रखो कि हाँ यही मेरा अनंत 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 शुद्ध चेतनमय स्वरूप है, शुद्ध शुद्ध एकदम निखालिस, बिल्कुल प्योर, एकदम वीतराग तत्व, जिसका आदि है और ना अंत है। हम्म भैया आपने तो कह दी, अब इतनी रुचि तो हो, बस रुचि की तो बात है और क्या। चर्चा तो बहुत सूक्ष्म हो गई, गुरु महाराज ने उपदेश तो बहुत गहरा दे दिया। जिनेंद्र भगवान की वाणी में सत्य तो पूर्ण रूपेण आ गया, केवल ज्ञानी भगवान जैसा देख रहा है वैसा आ गया, केवल ज्ञानी भगवान जैसा अनुभव कर रहा है वैसा बता दिया, केवल ज्ञानी भगवान की दृष्टि में जो प्रसाद उत्पन्न है वो प्रसाद कह दिया जिनेंद्र देव के वचनों में, वे परम सत्य आ गया जो उनके अंदर प्रकट हो गया है। अब भैया ऐसे परम सत्य को, ऐसे परम सम्यक शुद्ध स्वभाव को सुन के भी यदि अपनी दृष्टि ना पलटे, अपनी रुचि उस ओर ना जाए, अपन यदि अज्ञान भाव को ना छोड़ें, यदि अपन चिंताओं को और नाना प्रकार की कसायों को ना तोड़ें, राग द्वेष को ना तोड़ें, अपना भाव अभी भी पर में ही लगा रहा है, पर को ही देखने में लगा रहा है, तो भैया अज्ञानता अपनी है और अज्ञान में आचरण दुख का कारण है। देखो जैसे यहाँ गुरु महाराज ने कहा सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, कि सम्यक ज्ञान में चरण करना ही सुख का कारण है, वैसा ही गुरु महाराज का ही सूत्र है अज्ञान प्रमाण दुख, अज्ञान में आचरण करना दुख का कारण है। ये ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ, ये ऐसा वैसा ये वैसा, बाहर की चिंता करना दुख का कारण है और अंतर में सम्यक ज्ञान में आचरण करना सुख का कारण है। अब आप बताओ भैया, यदि आपको अपनी अतीन्द्रिय आत्मा का सुख प्रिय हो, आपको अपनी चैतन्यमय निधि का सुख प्रिय हो, तो अंतर में आचरण करोगे तो सुख का, सुख का, सुख का प्याला, अनंत सुख की निधि उत्पन्न हो जाएगी, अनंत चेतन सुख उत्पन्न हो जाएगा, अनंत ज्ञान विज्ञानमय सुख उत्पन्न हो जाएगा, अनंत अनंत अनंत, जिसका कोई आर और पार नहीं रहेगा। यदि अपना स्वभाव प्रिय हो तो, यदि अपना स्वभाव इष्ट ना हो, अपना निर्विकल्प स्वभाव प्रिय ना हो, अपनी शाश्वत ध्रुव चेतना प्रिय ना हो, तो भगवान अनंत संसार दुख का कारण। हम्म। यहाँ गहन श्रद्धान से इष्टता और प्रियता उत्पन्न होती है। जितना गहरा श्रद्धा।